साहित्य akademi award 2022 की घोषणा हो चुकी है और इसमें हिंदी में बद्री नारायण, अंग्रेजी में अनुराधा रॉय को पुरस्कार देने की घोषणा हुई है। तो ये दोनों जो है हिंदी और अंग्रेजी में विनर है, इनकी घोषणा हुई है। तो ये जो है साहित्य akademi award 2022, इसमें कौन कौन से भाषाओं में किन किन को मिला है ये प्राइज, वो मैं भी आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा। और साथ साथ ये जो है करंट अफेयर्स है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना है, तो आप लोगों को ये भी ध्यान, जानकारी को ध्यान रखना है। और हो सकता है आप लोगों के एग्जाम में यह यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि sahitya akademi award 2022 में किनको किनको क्या पुरस्कार मिला है। तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि साहित्य अकादमी ने गुरुवार को वर्ष 2022 के प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कारों की घोषणा की है और यहाँ पर हिंदी के लिए बद्री नारायण, अंग्रेजी के लिए अनुराधा रॉय और उर्दू के लिए अनीस अशफाक, इन तीनों को इन तीनों भाषाओं के लिए तो मिला है। साथ साथ इसके अलावा में 23 भारतीय अन्य भाषाओं में भी लेखकों को यह सम्मान मिल चुका है। तो यहाँ पे आप लोग जो तीनों नाम हैं वो नाम को तो याद रखेंगे ही, आगे जो है कौन कौन सी भाषाओं में कौन कौन से वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। तो चलिए यहाँ पर और देख लेते हैं क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर है पुरस्कार 1 जनवरी 2016 से 31 दिसंबर 2020 के दौरान पहली बार प्रकाशित पुस्तकों पर दिया गया है। तो 1 जनवरी 2016 से लेकर 31 दिसंबर 2020 के दौरान में जितने भी प्रकाशित पुस्तकें हुई हैं वो पहली बार उन्हीं पुस्तकों पर ये जो है पुरस्कार दिया गया है sahitya akademi award को। और यहाँ पर जो है पुरस्कार के रूप में क्या दिया जाएगा, तो पुरस्कार के रूप में दिया जाएगा आपका ताम्रफलक, यानी तांबे के पत्थर जैसा दिखेगा, और उसमें फिर साल एक रहेगा और 1 लाख रुपए की राशि जो दी जाएगी वह एक किसी विशेष सम्मान समारोह में दी जाएगी। तो वो कब होगा ये अभी पूरी तरह से बताया नहीं गया है, लेकिन जो भी पुरस्कार है विनर है उनको एक ताम्रफलक मिलेगा, साथ साथ एक शॉल मिलेगा और 1 लाख रुपए की राशि दी जाएगी। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से भाषाओं में पुरस्कार किनको किनको मिला है। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि इन 23 भारतीय भाषाओं के लेखकों को पुरस्कार है। तो देखते हैं, तो सबसे पहले हम लोग इधर बात कर लेते हैं भाषा और कवि है, कविता संग्रह है इनका। देखिए तो हिंदी में जो है वो बद्री नारायण को वर यानी कि बोडो जो भाषा है उसमें रश्मि चौधरी को मिला है। मैथिली भाषा में अजित आज़ाद को, मणिपुरी में कोइजम शांतिबाला को, ओडिया में गायत्री बाला पांडा को मिला है और संस्कृत में जनार्दन पांडेय मणि को मिला है, संताली में कजली सोरेन को मिला है। और यहाँ पर देख रहे हैं कि कहानी संग्रह में बात करते हैं तो कहानी संग्रह में असमिया में मनोज कुमार गोस्वामी को, पंजाबी में सुखजीत को, ये कहानी संग्रह की जब बात करते हैं तो उसके बाद उपन्यास की बात कर लेते हैं तो उपन्यास में हो गया आपका अंग्रेजी में अनुराधा रॉय को, कोंकणी में माया अनिल खरंगटे को, मराठी में प्रवीण दशरथ बांदेकर को। तो ये जो है यहाँ पे उपन्यास हुआ, कहानी संग्रह हुआ और फिर कविता संग्रह हुआ। तो ये जो है हिंदी, बोडो, मैथिली, मणिपुरी, ओडिया, संस्कृत, इन सब सारी भाषाओं के कवि जो हैं वो आप लोग यहाँ पे देख लेंगे। अब यहाँ पर इधर में देखते हैं हम लोग तो तल, तमिल में बात करते हैं तो एम राजेंद्रन को मिला है, तेलुगु में मधुरांतकम नरेंद्र को मिला है, उर्दू में अनिस अशफाक को मिला है। ये मतलब इनको घोषणा हो चुकी है, इनको पुरस्कार मिल जाएगा। अब यहाँ देखते हैं समालोचना वाले में किनको किनको मिला। तो समालोचना में कश्मीर में देखते हैं तो फारूक फयाज को, मलयालम में एम थॉमस मैथ्यू को, और अब इधर देखते हैं तो नाटक की बात करते हैं। नाटक में डोगरी भाषा में मिला है वीणा गुप्ता को, नेपाली में के बी नेपाली को, राजस्थानी में कमल रंगा को। ये सब तीनों जो है वह नाटक के क्षेत्र में इनको दिया जाएगा पुरस्कार। और अब आत्मकथा में देखते हैं तो आत्मकथा जो है उसमें गुजराती भाषा में गुलाम मोहम्मद शेख को यह पुरस्कार दी जाएगी। लेख संग्रह में कन्नड़ भाषा में लिखेगा, लिखे हुए हैं और उनमें जो है पुरस्कार जिनको मिलेगा वो है मुडना कुडू चिन्ना स्वामी को यह कन्नड़ भाषा में लेख संग्रह के लिए दिया जाएगा। और साहित्य इतिहास सिंधी भाषा में कन्हैया लाल लेखवाणी को यह पुरस्कार दिया जाएगा। तो ये जितने भी चीज़ें हैं वो आप लोग नामों को थोड़ा सा ध्यान से रखेंगे और किस चीज़ के लिए मिला है वो भी आप लोग शायद ध्यान रख सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। तो साहित्य अकादमी के लिए देखिए सिंधी भाषा में कन्हैया लाल लेखवानी को, कन्नड़ में मुडनाकुडू चिन्ना स्वामी को, आत्मकथा वाले में गुजराती लेखक जो हैं गुलाम मोहम्मद शेख को मिला है। और इधर देखिए नाटक में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे डोगरी में वीणा गुप्ता, नेपाली में के बी नेपाली, राजस्थानी में कमल रंगा को, समालोचना वाले में कश्मीरी भाषा में मिला गया फारूक फयाज को, मलयालम में एम थॉमस मैथ्यू को, और तमिल में तो एम राजेंद्रन को, तेलुगु में मधुरांतम मधुरांत कम नरेंद्र को, उर्दू में अनिस अशफाक। ये हो गई। और ये सब जो चीज़ें हैं वो उपन्यास वाले में मिलेंगी। अंग्रेजी में अनुराधा रॉय, कोंकणी में माया अनिल खरंगटे, मराठी में प्रवीण दशरथ बांदेकर, कहानी संग्रह में असमिया के देख लेंगे आप लोग नाम, मनोज कुमार गोस्वामी, पंजाबी में सुखजीत, और हिंदी भाषा में अब यहाँ पे देखिए कविता संग्रह के रूप में बद्री नारायण को, बोडो में रश्मि चौधरी को, मैथिली में अजीत आज़ाद को, मणिपुरी में कोइजम शांतिबाला, ओडिया में गायत्री बाला पांडा, संस्कृत में जनार्दन पांडे मणि, संताली में कजली सोरेन। तो ये हैं जो पुरस्कार इनको दिया जाएगा, विनर हैं ये लोग। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और देखते हैं कि हमारे जो इधर झारखंड वाले जो क्षेत्र हैं उधर संताली भाषा बोली जाती है, तो संताली भाषा में जो है कजली सोरेन को यह पुरस्कार कविता संग्रह के रूप में मिलेगी। तो संताली भाषा के लिए इनको मिलेगा। तो इसके बारे में मैं थोड़ी सी और जानकारी बताता हूँ कौन है थोड़ा कजली सोरेन के बारे में जिनको संताली के लिए यह पुरस्कार दिया जाएगा। कजली सोरेन को संताली का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है और ये जो है कजली सोरेन वो बांकुड़ा के रहने वाले हैं, यानी कि वेस्ट बंगाल बांकुड़ा के ये रहने वाले हैं। इनका जो घोषणा हुआ था उसमें इनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। और ये जो है पुरस्कार खतड़ा बांकुड़ा निवासी कजली सोरेन उर्फ जगन्नाथ सोरेन को प्रदान किया जाएगा। ये बांकुड़ा का जो है एक जगह है खतड़ा, तो वहीं के ये रहने वाले हैं, इनको जगन्नाथ सोरेन भी कहा जाता है। और इनकी जो उम्र है वह बहत्तर साल है, यानी कि सेवेंटी टू ईयर्स के हैं ये, तो इनको ये संताली में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। अब यहाँ पर इनको किस लिए मिला गया है? तो इनको जो मिला है वह है कजली को साहित्य अकादमी का पुरस्कार उनकी कविता संग्रह साबर नका बालिरे सानन पंजय। तो ये जो है संताली भाषा में ये कहा जाता है और उसको अगर हम लोग हिंदी में कहेंगे तो होता है सुवर्ण रेखा नदी किनारे बालू में सोना स्वर्ण ढूंढेंगे। यह है, ये इसका कहा जो है कविता संग्रह साबर नका बालिरे सानन पंजय, उसी को हम लोग हिंदी में कहेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों नामों में पूछ सकता है आप लोगों को, एक तो संताली भाषा में भी पूछ सकता है, हो सकता है उसका जो है हिंदी नाम वो भी। तो हिंदी नाम जो है वह है सुवर्ण रेखा नदी किनारे बालू में सोना स्वर्ण ढूंढेंगे, इसी के लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। और यह जो है 2019 में प्रकाशित किया गया था, यह 2019 में यह प्रकाशित हुआ था और अभी जो है 2022 में यह पुरस्कार इनको इसीलिए मिल रहा है। टोटल जो है 23 भारतीय भाषाओं में निर्णायक समिति ने चयन किया। कजली के संताली काव्य संग्रह को सर्वोत्तम मानते हुए 23 भारतीय भाषाओं की निर्णायक मंडली ने साहित्य अकादमी पुरस्कार की अनुशंसा की। तो ये इनको मिल चुका है। अब अब यहाँ पर देखते हैं इनको क्या मिलेगा। तो कजली सोरेन को पुरस्कार स्वरूप उत्कीर्ण ताम्रफलक, साल और एक लाख रुपये नगद सम्मान समारोह में भेंट की जाएगी। तो ये है कि इनको जो पुरस्कार के रूप में उत्कीर्ण ताम्रफलक, शॉल और एक लाख रुपये नगद सम्मान में भेंट की जाएगी। और आप लोग देखेंगे तो ये जो है बचपन से ही इनको लिखने का शौक था और सेवानिवृत्त होने के बाद ही ये हमेशा लिखने वाले काम करते थे, यानी लिखने का काम करते थे। और देखिए बांकुड़ा से ही इन्होंने बीएससी तक की पढ़ाई किए हैं। तो ये है आप लोगों को ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पे जो इनका जो बुक है वो जो कविता संग्रह है वो है यहाँ पर, आप लोग इसको सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से ध्यान रखेंगे। तो संताली में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है कजली सोरेन को, जो कि बांकुड़ा वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं।